Hello and welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz channel. So guys, ये हमारे ई कॉमर्स एप्लीकेशन का नाइनटीन्थ पार्ट है, मतलब उन्नीसवां पार्ट है और आज हम लोग को उन्नीस दिन हो गए अपने प्रोजेक्ट को करते हुए और इसमें हमने काफ़ी कुछ सीख लिया है, ठीक है। अगर पिछला वीडियो आपने नहीं देखा तो पिछला वीडियो देख के तब ये वीडियो देखो, तब आपको ज़्यादा रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा, क्योंकि कुछ चीज़ें होती हैं जो कि पिछले वीडियो की वजह से कुछ डेटा हमारा यहाँ रिट्राइव होता है, ठीक है। तो एक बार मैं रिकॉल करवा देता हूँ पिछले वीडियो में मैंने क्या कवर किया था। तो आते हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड पे और ये देख सकते हो हमारा admin dashboard component dot T S file है और इस फाइल पे हमने कुछ यूजर से रिलेटेड वेरिएबल लिए थे, कुछ प्रोडक्ट से रिलेटेड वेरिएबल लिए थे और कुछ सर्विसेज वगैरह इंजेक्ट किया था हमने, ठीक है। उसके बाद हमने एन जी ऑन पे दो मेथड को कॉल किया है, वो दोनों मेथड पिछले वीडियो में हमने बताया था कैसे वर्क करेगा। सारा चीज़ रोल बेस हो रहा है यहाँ पर इस पूरे पूरे एप्लीकेशन में सारा का सारा चीज़ रोल बेस मैं कर रहा हूँ, ठीक है। ये वीडियो थोड़ा सा लंबी हो सकती है, पच्चीस से तीस मिनट की हो सकती है, तो प्लीज़ माइंड मत करना। एक चीज़ और मैं बता दूं, यहाँ पे एच टी एम एल का डिज़ाइन अपने तरफ से मैं पूरा बेस्ट करने की कोशिश करूँगा। हो सकता है कुछ ऐसी चीज़ें हों जो आपको हमसे अच्छी आती हो तो आप उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हो अपने प्रोजेक्ट में, ठीक है। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं और <clears throat> सबसे पहले हम आते हैं अपने एच टी एम एल dashboard पे और यहाँ पे कोड लिखने से पहले मैं आपको एक बार आउटपुट दिखा दूँ। मैं आता हूँ ब्राउज़र पे, ये देख सकते हो हमारा local host four two double zero forward slash home पे है। मैं यहाँ पे अगर एडमिन के लिए रिडायरेक्ट करता हूँ Admin dashboard, तो हमें लॉगिन पे रिडायरेक्ट करेगा, इसका मतलब हमारा ऑथ गार्ड प्रॉपरली वर्क कर रहा है। और यहाँ पे जब मैं देता हूँ admin at the rate Gmail dot com और पासवर्ड यहाँ पे देता हूँ one two three four five six और लॉगिन पे हिट करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमें एडमिन के dashboard पे <clears throat> एडमिन के dashboard पे रिडायरेक्ट कर दिया है, ठीक है। अब हम इस <clears throat> इस dashboard पे हम अपनी डिज़ाइनिंग करने वाले हैं। तो डिज़ाइनिंग करने के लिए सबसे पहले हम आ जाते हैं अपने एच टी एम एल पे और यहाँ पर हम कोड करेंगे। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जो चीज़ आपको लगे कि ये चीज़ मुझे नहीं पता है तो उसका आप कोड में वीडियो पॉज करके कोड लिखो अपने कंप्यूटर में या लैपटॉप में और उसके बाद आउटपुट देखोगे तो समझ जाओगे ये किस पर्पज़ से हमने इसको लिखा है, ठीक है। क्योंकि बूटस्ट्रैप की क्लासेज हैं, बहुत ज़्यादा इसको डीप में बताना अननेसेसरी है, क्योंकि मेन चीज़ हमें प्रोजेक्ट कवर करना है पूरा पूरा, ठीक है। बाकी एच टी एम एल वाली चीज़, बूटस्ट्रैप वाली चीज़, वो आप बूटस्ट्रैप पढ़ के और प्रैक्टिस करके ही समझ पाओगे सारी चीज़, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। कोशिश करूँगा मैं वही चीज़ यूज़ करूँ जो आपको पता हो, कुछ ही ऐसा होगा जो आपको नहीं पता होगा। I am sure कि अगर आप बिगिनर हो तो, अगर आप मीडिएटर लेवल हो तो आपको हंड्रेड परसेंट पता होगा, ठीक है। तो चलो सबसे पहले यहाँ पे एक बी आर टैग ले लेते हैं। <clears throat> और एक चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ पे मैं चिट कोड यूज़ करने वाला हूँ। विजुअल स्टूडियो कोड का चिट कोड मतलब हुआ कि मैं थोड़ा शॉर्ट ट्रिक अपनाऊंगा, जैसे ड्यू टैग लिखना नहीं पड़ेगा मुझे, लाइक हम एक डॉट सिंबल के साथ उसकी क्लास लिख देंगे तो लिख उठेगा, ठीक है। ओके, नाउ हम यहाँ पे एक क्लास लेने वाले हैं, सॉरी यहाँ डॉट लिखे, उसके बाद मैं यहाँ जम्बोट्रॉन लूँगा, जम्बोट्रॉन, और जो जम्बोट्रॉन होगा वो हमारा उसमें पी की वैल्यू थ्री होगी, पी मतलब पैडिंग, ऐसे मैं बोलूँगा आप इसको समझ लेना, ठीक है। पी की वैल्यू थ्री होगी। उसके बाद हमारा जो पी का एम डी होगा एम डी वो होगा हमारा दो। एंड यहाँ पे जो हमारा जो भी टेक्स्ट होगा वो वाइट होगा, ठीक है। तो मैं दूंगा टेक्स्ट वाइट, और टेक्स्ट वाइट के साथ साथ मुझे थोड़ा राउंडेड भी चाहिए, तो मैं लिखूँगा राउंडेड। एंड बैकग्राउंड जो होना चाहिए हमारा डार्क होना चाहिए। इंटर किया, ये हमारा बन गया जंबोट्रॉन, ठीक है। अब इस जंबोट्रॉन के अंदर एक और मैं कॉलम बनाऊंगा, ठीक है, जो कि पूरा पूरा कॉलम ले लूँगा, यूज़ कर लूँगा। तो dot col hyphen M D hyphen twelve मैंने पूरा ले लिया स्क्रीन को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैं पी एक्स की वैल्यू ज़ीरो रखूँगा, एंटर कर दिया। उसके बाद अब यहाँ पे मैं एक एच थ्री टैग लूँगा और इस एच थ्री टैग का कुछ क्लास है, जैसे यहाँ पे मैं देता हूँ क्लास डिस्प्ले एंड जो डिस्प्ले की वैल्यू होगी वो होगी फोर और यहाँ फॉन्ट जो होगा फॉन्ट हमारा इटैलिक होगा, इटैलिक, और टेक्स्ट जो होगा वो हमारा, या तो यहाँ पे मैं हाँ टेक्स्ट इटैलिक ही रखते हैं, हाँ टेक्स्ट सेंटर रख देते हैं, टेक्स्ट हाइफन सेंटर, ठीक है। और यहाँ पे मैं देता हूँ welcome to admin panel या Admin dashboard, ठीक है। और इसके साथ साथ यहाँ पे एक बार और एक पैराग्राफ टैग के साथ हम यूज़ करेंगे कुछ पी का जो इसका क्लास होगा उसे रखते हैं लीड एंड एम वाई की वैल्यू मैं रखूँगा थ्री और साथ ही साथ यहाँ पे टेक्स्ट को सेंटर ही रखूँगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं दे, देने वाला हूँ admin can manage user and product details, ठीक है। ओके, नाउ इतना पहले मैं सेव करा के देख लेता हूँ व्हाट अबाउट माई आउटपुट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ब्यूटीफुल सा welcome to admin dashboard, admin can manage user and product detail. और आप देख सकते हो ये जंबोट्रॉन थोड़ा सा राउंडेड शेप में है, ठीक है, राउंडेड शेप में है। और ये जो थोड़ा सा गैप है, ये गैप बेसिकली किसकी वजह से आ रहा है पता है आपको? ये गैप जो आ रहा है ये हमने बी आर टैग जो दिया था उसकी वजह से आ रहा है, नहीं तो ये दोनों अटैच्ड होता, ठीक। ये परफेक्ट है। नाउ आगे बढ़ते हैं। अब ये वाला सेक्शन हमारा ख़त्म हो गया। अब हम यहाँ पे लेते हैं यूज़र के लिए, user details, details and product details. मैं यहाँ पे प्रॉपर कमेंट पास इसलिए कर दे रहा हूँ कि आप लोग समझ सको। अगर वीडियो में दिक्कत हो गई तो आप हाई रेजोल्यूशन पे देख के वीडियो को पॉज करके आप यहाँ पे अपना कोड लिख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, मैं एक पूरा कंप्लीट रो बनाऊंगा, उसको दो भाग में डिवाइड कर दूंगा। तो like dot row dot M B hyphen two.
ठीक है। अब इसके अंदर जो भी होगा इस सॉरी इसके अंदर दो भाग में डिवाइड करूँगा मैं, ठीक है। दो भाग में मतलब एक स्क्रीन को दो भाग में, एक साइड यूज़र की डिटेल दिखेगा, एक साइड प्रोडक्ट की डिटेल। तो उसके लिए हमें करना यह है, यहाँ simply dot col hyphen M D hyphen six, six मतलब हुआ कि आधी स्क्रीन में यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर मैं एक डिव लिया, उसका ये एम डी सिक्स रखा और यहाँ पे क्लिक मेथड यूज़ करूँगा और यहाँ पे मैं यूज़र के dashboard को मेथड को कॉल कर लूँगा, ठीक है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ अगर पिछला वीडियो नहीं देखा तो आप देख लो, क्योंकि ये जो मेथड मैंने डिफाइन किया है पिछले वीडियो में मैंने बताया है प्रॉपर। ओके, नाउ अब फिर से बढ़ते हैं, एक अगेन रो लेते हैं, row dot no gutters dot border dot rounded dot overflow hyphen hidden, ठीक है। ध्यान देना, रो लिया, रो के अंदर नो गटर्स लिया, फिर बॉर्डर लिया, फिर राउंडेड लिया, उसके बाद ओवरफ्लो हिडन रखा, उसके बाद मैं यहाँ रख रहा हूँ flex hyphen M D hyphen row and उसके बाद मैं यहाँ पे देने वाला हूँ M B hyphen four and जो यहाँ पे हम हमें शेडो भी देना है तो शेडो स्मॉल साइज में रहेगा, shadow D O W dot S M dot height H hyphen M D hyphen two fifty, ठीक है। हाइट को भी मैं डिवाइड कर रहा हूँ टू फिफ्टी पिक्सल से, ठीक है। और यहाँ पे जो पोजीशन होगा, जो पोजीशन होगा उसे रिलेटिव रखते हैं, इंटर कर दूंगा तो इतनी बड़ी क्लास मेरी बन गई, ठीक है। अब ये सारी क्लास के अंदर क्या करूँगा, अभी इतना ही ख़त्म नहीं हुआ, अभी और सुनो <laughs> अभी रुको, अभी और सुनो। <clears throat> यहाँ पे मैंने लिया dot col hyphen sorry col लिखूँगा तो कॉलम अपने आप डिफाइन कर देगा और ऑटो एडजस्टमेंट ले लेगा। यहाँ पे पी की वैल्यू रख दूंगा फोर डॉट, यहाँ डी को रखूँगा फ्लेक्स डॉट फ्लेक्स जो होगा हमारा कॉलम टाइप का होगा, डॉट पोजीशन जो होगा हमारा स्टैटिक होगा। अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसके बाद सारी की चीज़ कॉपी पेस्ट पे चल जाएगी हमारी, ठीक है। तो मैंने ये बनाया। अब इसके बाद मैं क्या रखूँगा, एक स्ट्रॉन्ग टैग लूँगा, स्ट्रॉन्ग टैग मैंने यहाँ लिखा और यहाँ पे मैं पास करूँगा यूज़र्स, और ये स्ट्रॉन्ग टैग के अंदर जो हम कुछ क्लास यूज़ करने वाले हैं वो क्लास बेसिकली होगा हमारा डिस्प्ले इनलाइन, ठीक है, इनलाइन ब्लॉक। अच्छा, जो डी की वैल्यू आप नहीं समझ पा रहे हो वो डी नहीं डिस्प्ले फ्लेक्स है, ठीक है, आप समझ जाओ। ये धीरे धीरे आप मतलब मैं बोलता रहूँगा, अब वो बीच में जो आएगा मैं उसके लिए बता दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे साथ ही साथ हम जो एम बी की वैल्यू दो रखूँगा, मार्जिन बॉटम ऐसे टाइप समझ लेना, और जो टेक्स्ट होगा हमारा प्राइमरी होगा यहाँ पे, ठीक है। और इतना ही नहीं, आगे और भी मैं यहाँ पे डिफाइन करने वाला हूँ। यहाँ पे मैं लूँगा एस थ्री अगेन डॉट, और यहाँ पे मैं रखूँगा M B hyphen zero, margin bottom यहाँ पे ज़ीरो होगा, और यहाँ लिखूँगा मैनेज मैनेज यूजर्स यूजर, ठीक है। इसको सेव करा के इतना देख लेते हैं, सेव किए हम ब्राउज़र पे आते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा यूज़र है और उसके बाद यहाँ लिखा मैनेज यूज़र, और ये बड़ा सा हमारा प्यारा सा दिख रहा होगा एक साइड का कार्ड टाइप का, ठीक है, जो शेडो भी प्रोवाइड कर रहा है वो प्रॉपर कार्ड है, राउंडेड शेप में है, हल्का राउंडेड शेप में है, ठीक है। नाउ अब हमारा मेन काम स्टार्ट होता है। अब हम बनाने वाले हैं एक प्रोग्रेस बार, ठीक है। तो हम यहाँ सिंपली लेंगे, ये जो क्लास है ये बूटस्ट्रैप पे नहीं मिलेगी, इसको कस्टम में लिख रहा हूँ, इसको अभी मैं डिज़ाइन भी करूँगा, ठीक है। तो लिखता हूँ progress progress bar hyphen div, ठीक है। बेसिकली ये जो क्लास है इसको मैं डिज़ाइन करूँगा। उसके बाद इसके अंदर मैं लूँगा डॉट प्रोग्रेस। अब इसके भी अंदर जो होगा ये भी पहली क्लास भी डिज़ाइन करूँगा मैं, dot progress hyphen bar dot, यहाँ पे जो होगा बी जी सक्सेस रख देंगे, S U double C E double S. और यहाँ पर अब इसके अंदर देखो, इसके अंदर और भी चीज़ मैं डिफाइन करने वाला हूँ। अब यहाँ से ध्यान से समझना, यहाँ पे एक एट्रीब्यूट में ले रहा हूँ रोल, और रोल को रखूँगा मैं प्रोग्रेस बार टाइप का, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर मैं एन जी स्टाइल यूज़ करने वाला हूँ, तो स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ करना है, N G style is equal to, अब यहाँ करली ब्रैकेट यूज़ करना, उस करली ब्रैकेट में सिंगल कोट में आप लिखना विड्थ, और विड्थ डॉट परसेंट कि विड्थ की जो भी परसेंट हो, ठीक है, वो कैसे हैंडल करना है, आपको करना है एडमिन यूज़र के बिहाफ में। ये जो एडमिन यूज़र पिछले वीडियो में मैंने वेरिएबल बनाया था उसके बिहाफ में हैंडल करना है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ और एट्रीब्यूट्स हैं जो आपको यूज़ करने पड़ेंगे, like area, area hyphen वैल्यू नाउ, मतलब करंट टाइम में क्या वैल्यू है उसको यूज़ करो। तो करंट टाइम में वैल्यू जो हम दिखाएंगे वो 25 से उठाएंगे। साथ में अब अगेन हमको यूज़ करना पड़ेगा एरिया हाइफन वैल्यू मिन, मतलब मिनिमम कहाँ से उठाना है, तो ज़ीरो से उठाना है। जब मिनिमम उठाऊंगा तो मैक्सिमम भी लूँगा, तो area hyphen value max, max कितना जाएगा, हंड्रेड तक जाएगा, ठीक है। उसके बाद तब जाके यहाँ पे आप लिखोगे एडमिन, मतलब एडमिन की डिटेल, और यहाँ इंटरपोलेट करा देना है अपना एडमिन यूज़र का डेटा। ये हो गया एडमिन यूज़र। अब इसको देखो अभी एरर आ रहा है। अब एरर बेसिकली इसलिए आ रहा है, मैं इसको भी सेव कर देता हूँ और ब्राउज़र पे आके दिखाता हूँ, एरर दिखाएगा, ठीक है। Can't bind N G style since isn't known property div, मतलब डिव की प्रॉपर्टी वो समझ नहीं पा रहा है, इस वजह से इसको एरर दे रहा है। कोई बात नहीं, हम आते हैं अपने टाइप स्क्रिप्ट फाइल में और यहाँ इंपोर्ट्स एरे में हम क्या इंपोर्ट कर देंगे, कॉमन्स मॉड्यूल, जिसके अंदर सारी डिटेल्स होती है। तो इस कॉमन्स मॉड्यूल लगाते ही आप देख सकते हो एरर भाग गया। सेव किया, अब आउटपुट पे आते हैं। अब आउटपुट पे देख सकते हो यहाँ ब्राउज़र पे देखो आ गया है, लेकिन कितना बड़ा सा आ रहा है, ठीक है। तो हमें इसको भी हैंडल करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको हैंडल करने के लिए अब यहाँ से हम थोड़ा सा चलते हैं सी एस एस वाली फाइल पे, क्योंकि हम इसको अभी ही फिक्स कर लेते हैं। तो आते हैं सी एस एस पे, पहले हम यहाँ से ये वाली क्लास उठा लेते हैं, प्रोग्रेस बार डी, इसको कॉपी किए, अपने सी एस एस पे आए और यहाँ पे लिखे dot curly bracket open and close. इसके अंदर कौन सी क्लास यूज किए हैं हम, फिर से उस पर उसको उठाते हैं, कहाँ गया एच टी एम एल, ये रहा। इसके अंदर हमने यूज़ किया प्रोग्रेस को, इसको उठाते हैं और फिर से यहाँ लिखते हैं dot progress curly bracket open close, और इस प्रोग्रेस की वैल्यू में सिंपली दे देता हूँ, मार्जिन टॉप को रखते हैं zero point seven R E M, ठीक है। एंड इसकी हाइट भी सेट कर देते हैं one point five R E M, ठीक। और उसके बाद अब इस ब्रैकेट से बाहर आ जाओ अगेन, अब आपको यहाँ पे दूस-, दूसरे वाले क्लास पे देना है, लेकिन एक, एक बा-, ब्रैकेट से बाहर नहीं आना, इस ब्लॉक से बाहर नहीं आ सकते आप, क्योंकि उसी के अंदर आपको यूज़ करना है, ठीक है। तो उसी के अंदर यूज़ करने के लिए हम एक काम करते हैं, कहाँ गया हमारा एच टी एम एल, ये रहा, और ये वाली क्लास जो हमने बनाया था बार के लिए, प्रोग्रेस बार के लिए, इसको कॉपी करते हैं और फिर से यहाँ पे आते हैं और यहाँ देते हैं डॉट और इसका भी ब्रैकेट यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे इसकी वैल्यू हम देंगे, इसकी वैल्यू मैं देने वाला हूँ कलर, और जो कलर होगा वो हमारा ब्लैक होगा, ठीक है। और ब्लैक के साथ साथ जो फॉन्ट का वेट होगा, फॉन्ट हाइफन वेट, जो फॉन्ट का वेट होगा उसको हम रख देते हैं बोल्ड और इसको करते हैं सेव। अब आप ब्राउज़र पे आउटपुट देखो, अब देखो थोड़ा सा थिक हो गया, चौड़ा हो गया और अच्छा सा दिख रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे बहुत छोटा सा दिख रहा है, मतलब एक आध दो डेटा है, सही बात है, एक ही डेटा है हमारे पास। बैक करते हैं, ठीक है। अब इसको हम और कंप्लीट करते हैं। अब हो गया हमारा C S S code done हो गया। अब हम आते हैं फिर से एच टी एम एल पे। तो आप देख रहे हो ये जो प्रोग्रेस बार हाइफन ड्यू है, इसको पूरा हम कॉपी करेंगे, सॉरी ये वाले प्रोग्रेस वाले को, इसको पूरा को पूरा कॉपी कर लेंगे और कॉपी करने के बाद इसको हम नीचे पेस्ट कर लेंगे टू टाइम्स। टू टाइम्स इसलिए कि यहाँ पे अब हमें किसके वाइज दिखाना है, सेलर के वाइज। तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखो, यहाँ पे जो एडमिन यूज़र है यहाँ पे लिखो सेलर यूज़र और यहाँ पे आप टाइप करो सेलर यूज़र और यहाँ पे दो सेलर यूज़र, ठीक है। और इस लास्ट वाले में बायर यूज़र कर दो, बायर यूज़र, और यहाँ पर आप देना है बायर यूज़र और यहाँ पे भी आप इंटरपोलेट कराओगे क्या, बायर यूज़र को, ठीक है। अब आप एक बार सेव कर लो, सेव करोगे तो आपको तीनों दिख गया, ठीक है। मतलब तीनों में सिंगल सिंगल डेटा, इसलिए प्रोग्रेस बार स्लो। एक बार रिफ्रेश करते हैं, देखो जैसे रिफ्रेश किया देखो धीरे धीरे बढ़ता है, ठीक है। और ऐसे ही बढ़ेगा, बहुत अच्छा सा दिखेगा। जब मल्टीपल डेटा होगा ना तो बहुत प्यारा सा धीरे धीरे बढ़ के जहाँ तक डेटा रहेगा वहाँ तक रीड करके रुक जाएगा, ठीक है। अब देखो इसको अलग अलग कलरफुल में दिखाना है तो आप यहाँ पे कलर चेंज कर दो। यहाँ पे सिंपली क्या दे दो, बीजी हाइफन इन्फो, यहाँ पे क्या दे दो, सक्सेस की जगह दे दो वार्निंग, गलत हो गया स्पेलिंग, वार्निंग, ठीक है। सेव कर दो। अब आप देखोगे अलग अलग कलर देखेगा, green, light blue and yellow, ठीक है। येलो येलो डर्टी येलो टाइप का दिख रहा है, ठीक है, परफेक्ट। तो ये हमारा बन गया यूज़र का मेन, ठीक है। अभी इतना ही नहीं, अभी रुको, अभी यहाँ पे हम एक एस वी जी यूज़ करने वाले हैं जो कि स्पेशल टाइप का कोड है जिसको हमने काफ़ी ढूंढ के नेट से निकाल के रखा था, तो इसको डायरेक्ट इम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है। हम इसको डायरेक्ट तुम्हारे सामने ही टाइप करते हैं, ठीक है। तो आप इसके लिए परेशान मत हो। तो इस वाले ड्यू पे बेसिकली ये जो नो गटर्स वाले ड्यू है ना, इस पे हम बनाने वाले हैं। तो <clears throat> एक चीज़ ध्यान देना, जब आप यहाँ पे एस वी जी वाला एक कोड लिखोगे तो उसको बहुत ध्यान से समझ के करना, ठीक है। आप वीडियो को पॉज कर लेना चलेगा, लेकिन आराम से सोच समझ के करना, नहीं तो नहीं होगा तो आप कहोगे मेरे में प्रिंट नहीं हो रहा, तो आप वीडियो पॉज करके एक एक चीज़ मैच करके करना हो जाएगा। बेसिकली अगर आप लोगों ने एच टी एम एल फाइव पढ़ा होगा तो समझ जाओगे सारी वैल्यू, ठीक है। पहले तो यहाँ पे ड्यू की एक क्लास लेते हैं जो कॉलम को ऑटो सेट कर देगा, ठीक है। कॉल हाइफन ऑटो लिया तो ऑटो कॉलम को सेट करेगा। उसके बाद मैं यहाँ पे डिस्प्ले को करता हूँ एन ओ एन ई नल।
एंड यहाँ पे डिस्प्ले लार्ज पे कैसा दिखेगा, ब्लॉक, ठीक है। अब इसके अंदर हम वो एस का कोड लिखेंगे। तो सिंपली मैं यहाँ पे एस वी जी टाइप करता हूँ। अब इस एस वी जी के टैग के अंदर सबसे पहले तो यहाँ पे <clears throat> पहला एट्रीब्यूट इसका जो है वो है हमारा क्लास, ठीक है। तो मैं इसमें जो क्लास दूँगा B P sorry B D B D place holder hyphen I M G, ठीक है, B G place holder hyphen I M G, ये क्लास हो गया। इसकी जो विड्थ होगी वो होगी 200 एंड इसका जो हाइट होगा वो होगा 220 पिक्सल, ठीक है। एंड इसमें मैं एक X X M L N file का इंपोर्ट करूँगा, वो online W W W W three dot organization की है, ठीक है। तो मैं यहाँ टाइप करता हूँ एक्स एल एम नहीं X M L N S होता है शायद, हाँ ठीक है, इज इक्वल टू यहाँ पे आपको यू आर एल पास करना पड़ेगा, H T T P colon double forward slash W W W dot W three dot O R G forward slash two thousand forward slash S V G. Basically एक यू आर एल है, इस यू आर एल पे एक बहुत छोटा सा डार्क कलर का थंबनेल टाइप का आता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारी एक और एट्रीब्यूट है उसका नाम है pre preserve aspect ratio, ठीक है। तो मैं यहाँ टाइप कर देता हूँ serve aspect R A T I O R A T I O, ठीक है। और इसकी जो वैल्यू होती है एक्स मिड होती है और वाई सॉरी वाई मिड होती है, ठीक है। ये एट्रीब्यूट है और इस एट्रीब्यूट की वैल्यू कुछ इसी टाइप से टाइप की जाती है। और यहाँ पर कुछ गड़बड़ लग रहा है, नहीं, यहाँ पे वाई भी हमारा कैपिटल से ही होता है, ठीक है। ओके नाउ अब इसके बाद यहाँ पर एक और है, एक और चीज़ यूज होता है इसके साथ साथ स्लाइस, तो मैं इसको स्लाइस कर दिया, ठीक है। आफ्टर दैट यहाँ पे फोकसेबल एक होता है एट्रीब्यूट, फोकस, ये होगा हमारा फॉल्स। और सेकंड है रोल, और रोल पे हमारा होगा आईएमजी, ठीक है। और यहाँ पे एरिया लेवल भी पास होगा, एरिया लेवल में हम यहाँ पे रखते हैं प्लेस होल्डर कोलन थंबनेल, थंबनेल, ठीक है। ये रहा हमारा पूरा का पूरा एट्रीब्यूट। अब इसके अंदर जो होता है वो हमारा एज ए टाइटल टैग पड़ता है। टाइटल टैग आप लोग जानते होंगे, और इस टाइटल टैग पे हम सिंपली देंगे मैनेज यूज़र्स, ठीक है। अब उसके बाद इनके बाद भी यहाँ पे हम एक चीज़ और पास करते हैं जिसको बोलते हैं रिएक्ट टैग, ठीक है। तो सिंपली रिएक्ट सॉरी रेक्ट, ठीक है, रेक्ट टैग यूज़ करेंगे। और इसकी भी कुछ अपनी एट्रीब्यूट्स हैं, लाइक विड्थ है। ये मैंने इस कोड को मैं दो तीन साल पहले किया था तो बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं आ रहा, बस हल्का फुल्का रिकॉल हो रहा है। हंड्रेड परसेंट देख लेते हैं, हो सकता है कोई एरर भी आ सकता है। हाइट भी हम इसको देंगे हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और यहाँ पर फिल करेंगे हम कुछ कलर से, और कलर की वैल्यू होगी hash triple five nine five C, ठीक है। ये हमारे फिल करेगा। और एक सेकेंड, यहाँ पे जो हमारा रिएक्ट क्लोज कर दिया, इस तरह नहीं क्लोज होता है, ये सिंगल टैग है, this is not pair tag, ठीक है। अब इसके अंदर हम यूज़ करने वाले हैं टेक्स्ट, ठीक है। और इस टेक्स्ट के अंदर हम पास करेंगे एक्स की वैल्यू थर्टी परसेंट, और साथ ही साथ यहाँ पे हम पास करने वाले हैं वाई की वैल्यू थर्टी परसेंट, ठीक है। और यहाँ पे जो फिल करूँगा मैं कलर, और वो फिल का होगा E C E E F, ठीक है। सिक्स कैरेक्टर हो गए ना, हाँ परफेक्ट, ओके। तो ये हमारा हो गया। अब हमें यहाँ पर एक लास्ट एट्रीब्यूट ऐड करना है, डी वाई की वैल्यू। अगर आप S H T M L five में एस वी जी का कोड पढ़े होगे तो आप ये चीज़ समझ जाओगे, नहीं पढ़े हो तो आप वीडियो को पॉज करके रोक के देख सकते हो सारी चीज़ें, ठीक है। थ्री ई आई, ओके। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, लिखूँगा टोटल यूज़र कोलन, और यहाँ पे मैं सिंपली इंटरपोलेट कराऊँगा टोटल यूज़र्स। अब एक बार मैं आउटपुट देख लेता हूँ, सेव करता हूँ, ब्राउज़र पे आता हूँ। वाओ, अब आपको दिख रहा होगा यहाँ पर टोटल यूज़र्स थ्री, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा और हम डिज़ाइन कर सकते हैं अपने अपने अकॉर्डिंगली। अगर आप चाहो तो ये डिज़ाइन हो जाएगा, बस इसको आप अपने तरीके से जैसा भी चाहो वैसे कलर दे सकते हो। हो सकता है कहीं थोड़ा बहुत कुछ मैंने गलत भी किया हो सकता है। वैसे इसको सेंटर में आना चाहिए तो इसको मैं फिक्स कर दूंगा अभी, ठीक है। एक मिनट में इसे फिक्स ही कर देता हूँ।
ओके, तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो कलर है सही पकड़ रहा है एकदम, और ये चीज़ हमारा सेंटर पे आ गया और यहाँ पे हमारा प्रॉपर दिख रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरीके से हमने यहाँ पे कुछ चेंज नहीं, बहुत थोड़ा सा माइनस है, ये जो हमारा कलर है वो कलर में कोड कम लिख उठा, उठा था, ठीक है। और यहाँ पे एक स्पेलिंग मिस्टेक हो गई थी, उस उसकी वजह से हमारा सही नहीं दिख रहा था एस्पेक्ट रेशियो वगैरह से, रेशियो गड़बड़ होगा तो नहीं सही दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सारी चीज़ हमारी डन हो गई। अब हमें इसका आउटपुट दिखा देते हैं, ये देख सकते हो टोटल यूज़र, ठीक है, ये सारी चीज़ दिख ही रहा है। अब बिल्कुल इसी तरीके से सेम स्क्रीन हमको चाहिए तो हम एक काम करेंगे, ये जो हमने एम डी सिक्स वाला कोड पूरा पूरा कॉपी करना है, ठीक है, इसको मैंने कॉपी कर लिया और कॉपी करने के बाद इसका टैग जहाँ क्लोज हो रहा है एक बार फॉर्मेट कर लेते हैं इसको, फॉर्मेट डॉक्यूमेंट, ठीक है, अभी सही है। और इसी के जस्ट नीचे हम इसको पेस्ट कर देंगे और पेस्ट करने के बाद अब यहाँ थोड़ा थोड़ा चेंज करना है। सबसे पहले तो यहाँ चेंज क्या करना है, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, एक कमेंट पास कर देता हूँ, कमेंट में डाल देता हूँ प्रोडक्ट, ठीक है, ये प्रोडक्ट के लिए है। और यहाँ पर मैं मेथड कॉल करूँगा प्रोडक्ट dashboard. दूसरी चीज़ यहाँ पर जो यूज़र लिखा है यहाँ पर मैं डायरेक्टली पास करूँगा प्रोडक्ट के लिए, ठीक है, क्योंकि अब हमें प्रोडक्ट से रिलेटेड चाहिए सारी चीज़ें, तो हम यहाँ पर प्रोडक्ट पास करेंगे, प्रोडक्ट्स, और यहाँ पर मैनेज प्रोडक्ट्स। और यहाँ पर जो एडमिन है, यहाँ पे एडमिन की जगह हम लिखेंगे पब्लिश प्रोडक्ट, पब्लिश प्रोडक्ट, और इस पे हम लिखेंगे पब्लिश प्रोडक्ट को इंटरपोलेट कराएंगे। बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पे जो सेलर यूज़र है यहाँ पे लिखेंगे इनएक्टिव प्रोडक्ट्स, इनएक्टिव प्रोडक्ट्स, ठीक है। और यहाँ पर जो इंटरपोलेट कराएंगे इनएक्टिव प्रोडक्ट के बिहाफ पे कराएंगे। और साथ ही साथ ये भी ध्यान देना जो एडमिन यूज़र है इसको भी आपको चेंज करना पड़ेगा, इसको भी आप लिखोगे पब्लिश यूज़र, पब्लिश प्रोडक्ट, ठीक है। और यहाँ जो सेलर वाला है इसकी वैल्यू भी आप चेंज करोगे पब्लिश इनएक्टिव प्रोडक्ट से। और ये लास्ट में यहाँ पे जो है इसको हम यूज़ करने वाले हैं क्या, ड्राफ्ट प्रोडक्ट, ठीक है। ड्राफ्ट में भी कोई कुछ प्रोडक्ट था तो हम लिखते हैं ड्राफ्ट प्रोडक्ट, ठीक है। और इंटरपोलेट भी करा लेते हैं ड्राफ्ट प्रोडक्ट का, और साथ ही साथ कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। और लास्ट में मैनेज यूज़र की जगह हम लिखते हैं मैनेज प्रोडक्ट्स, एंड यहाँ पे भी हम लिखेंगे मैनेज टोटल प्रोडक्ट्स, ठीक है, और यहाँ जो इंटरपोलेट हुआ यहाँ पे भी लिखेंगे टोटल प्रोडक्ट्स। अब एक बार सेव करके देखते हैं क्या सेम दिखता है कि नहीं। तो मैं कॉपी सेव कर दिया, सेव करके आउटपुट दिखा रहा हूँ। वाह, अब यहाँ पर देख सकते हो टोटल यूज़र थ्री है। हमको लगता है यहाँ पर सिंगल सिंगल यूज़र है, एक एक यूज़र तभी दिख रहा है। यहाँ देखो प्रोग्रेस बार हमारा बड़ा है, पब्लिश प्रोडक्ट में ज़्यादा है, इनएक्टिव में कम है और ड्राफ्ट में बिल्कुल इससे ही कम है। ठीक है, तो आप देख सकते हो एकदम सिंपल तरीके से इसको कस्टमाइज़ किया हूँ मैं। अगर इसमें अभी कोई प्रॉब्लम हो तो आप में कमेंट दे सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। जिसको भी ज़रूरत हो वीडियो को शेयर करो, वीडियो कैसा लगता है आप कमेंट में ज़रूर बताओ और वीडियो को लाइक कर दिया करो। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding, take care.